लिया है। ये हमारा बटरफ्लाई वाला नेट है, आप देख ही सकती हैं, काफ़ी अच्छा है और इसमें बीट्स भी लगे हुए हैं गोल्डन कलर के। और ये हमने अस्तर लिया है, ये हमारा साटन का अस्तर है, काफ़ी फिसलना अस्तर है वैसे तो ये, लेकिन साटन का ही यूज़ करना चाहिए अगर आप अच्छा वाला नेट यूज़ कर रहे हो। सबसे पहले टॉप पार्ट के लिए इसमें से थोड़ा सा कपड़ा मैं अलग कर लेती हूँ, उसके बाद नीचे का घेरा निकालेंगे। तो अच्छे से बराबर करके हम यहाँ से नाप के ग्यारह इंच कपड़ा कट कर लेंगे और बाकी के फैब्रिक को हम बचा देंगे, जिससे हमारा नीचे का घेरा निकलेगा। अब इस फैब्रिक को हम कट करके अलग कर लेते हैं, ऊपर से भी बराबर कर देंगे इसको। तो अगर बच्चे की हाइट ज़्यादा है तो आप टॉप पार्ट की जो लंबाई है उसे तेरह से चौदह इंच ले सकती हैं। वो हाइट के हिसाब से लिया जाता है, जैसे पाँच साल के बच्चे का है तो मैंने ग्यारह इंच ली है, दस तैयार रहेगा, उसमें एक इंच एक्स्ट्रा है मार्जिन का। तो यहाँ से अब हमारा ये एक पीस निकल के आ गया है। अभी हम क्या करेंगे कि इसको हम पहले दो फोल्ड में रखेंगे और फिर हम इसको चार फोल्ड में रख देंगे इस तरीके से। और चार फोल्ड में रखने के बाद हम यहाँ से जितना हमें चौड़ाई में चाहिएगा उतना कपड़ा लेके बाकी के फैब्रिक को कट कर देंगे। अब यहाँ से शोल्डर ले लेते हैं हम साढ़े चार इंच पे। बच्ची थोड़ी पतली है, अगर हेल्दी है तो आप पाँच या साढ़े चार लीजिए, सॉरी साढ़े पाँच लीजिए। अब यहाँ से हम साढ़े चार पे ही आर्म होल और ब्रेस्ट का चौथा हिस्सा और उसमें हम डेढ़ इंच ज़्यादा ले लेंगे इस तरीके से, और इन दोनों पॉइंट को मिला देंगे। मार्जिन उसमें ज़रूर ले लें डेढ़ इंच का। अब यहाँ से हम गोलाई दे देंगे और यहाँ से गले के लिए दो इंच पे निशान लगाएंगे। गले की लंबाई के लिए हम साढ़े तीन इंच पे निशान लगाएंगे और इस तरीके से एक बॉक्स बना के ऐसे और इसको कट कर देंगे। यहाँ से पहले आर्म होल वाली साइड को कट करेंगे और हम इसमें से बैक और फ्रंट पार्ट अलग अलग करके ही कटिंग करेंगे। तो ये हो गया। अब इसमें से एक पार्ट को निकाल दूंगी मैं, दूसरे पार्ट को फिर से फोल्ड कर लूँगी और यहाँ से हम कटिंग कर देंगे इसकी। तो ये मैंने कटिंग कर दी है। अब यहाँ से सेम मैं डेढ़ इंच लूँगी पीछे के लिए और दो इंच चौड़ाई में, और इसको भी कटिंग कर दूँगी। ये भी कट हो गया है। ये आगे वाला पार्ट होगा और ये पीछे वाला, तो दोनों पार्ट हो गए हैं कट। अब इस कपड़े को बिछाएंगे हम। सॉरी यहाँ से दिखाया नहीं था, जो कैमरामैन था, मैंने बहुत कोशिश की, मैंने तो बहुत अच्छे तरीके से समझाया था कि कैसे हमें फ़ोल्ड करना है, लेकिन उसके लिए सॉरी। तो मैं यहाँ से अगली वीडियो में आपको समझा दूँगी कि इसे कैसे रखना है। तो यहाँ से देखिए, आपको जितनी भी हाइट लेनी है उस हिसाब से आपको करना है। जैसे कि इसमें थोड़ा सा जॉइंट होगा, मैं चौबीस इंच लूँगी यहाँ से, और चौबीस इंच लेने के बाद हम यहाँ से इस तरीके से निशान लगा देंगे। और टॉप जो कमर वाला हिस्सा था वो मैंने टॉप पार्ट से ही इसको मेज़र कर लिया था। ये देखिए यहाँ से जैसे हम धोती सलवार के लिए कपड़ा रखते हैं उसी तरीके से हमने इसको रखा था। अब हम इसको कट कर देंगे।
अब ये रखने के बाद में हम यहाँ से भी कट कर देंगे, इसमें से जो कोना निकलेगा उसी को हम यहाँ पे जोड़ देंगे। इससे थोड़ी सी हाइट बढ़ जाएगी क्योंकि हमें थोड़ा सा उसी के बराबर उसे थोड़ा बहुत कम, मतलब दो इंच कम लेंगे। अब इसको उठा के ऐसे रख लेंगे कोने पे। ऐसे रखने के बाद अब इसको भी हमने कट कर दिया है। अब इस कपड़े को देख लीजिए, ये दो फोल्ड में किया और ऐसे तिकोना कर दिया, ठीक है। इसको इसी तरीके से करना है आपको। ऐसे करने के बाद अब अपने जो हमारा अस्तर है उसका सिर्फ कमर वाला हिस्से का मेजरमेंट लेना है, बाकी का हम लंबाई में इससे करीबन दो इंच ज़्यादा लेंगे। तो ये यहाँ से लेने के बाद यहाँ से हमने इतना ले लिया है। अब इससे हम थोड़ा सा बड़ा कट करेंगे इसको, दो या तीन इंच। इस तरीके से हम इसको पूरा ही हटा के कट कर निशान लगा देंगे। तो ये देखिए, ये हमने पूरा कट कर लिया, निशान लगा के इसको एक सर्कल बना लिया था। बाकी के फैब्रिक को बचाएंगे, अभी टॉप पार्ट निकलेगा उसमें से। ये हो गए हमारे दो पार्ट, ये देखिए आगे और पीछे के, इनको भी हम अलग-अलग कर देंगे। तो यहाँ से अब जो हमारा बचा था नीचे से कपड़ा, इसमें से हम अपने जो हमारे टॉप पार्ट है उसकी कटिंग कर लेंगे, जितना भी फैब्रिक बचा है। अगर आपको अच्छे घेर का frock चाहिए तो बच्ची चाहे तीन साल की है चाहे चार साल की, आप दो मीटर ही कपड़ा लें ताकि अच्छा घेर आए। अब यहाँ से हम इसको सिलेंगे। तो सिलने के लिए पहले अस्तर को रखेंगे ऐसे उल्टा करके और अपने इस टॉप पार्ट को, इसके नेट को इसके ऊपर रख के और कमर से लेके हम पूरे आर्म होल से और जहाँ से फिटिंग की silaai लगेगी वहाँ तक इसे पूरा सिल देंगे। ज़्यादा silaai मतलब कपड़ा दबाना नहीं है, थोड़ा-थोड़ा कपड़ा दबाते हुए अब इस नेट को भी कट कर देंगे क्योंकि हमने ये नेट में गला कट नहीं किया था। अब इसको सीधा कर देंगे। सिर्फ मैंने नीचे वाला पार्ट छोड़ा है जहाँ से हम अपने टॉप पार्ट को अटैच करेंगे। अब यहाँ से देखिए मैं इसके ऊपर डबल silaai लगा दूँगी। अब इसको भी मैंने जो मैंने जॉइंट लगाया था उसको कर लिया है तैयार, जो मैंने पिन लगा दी थी वहाँ पे। अब पहले इसको सिल लेंगे और ये दोनों में ही आएगा, मतलब आगे वाले पर्दे में भी आएगा और पीछे वाले में भी आएगा। तो इन दोनों जॉइंट को ऐसे ही सिल लें। जहाँ से भी आप इसे जॉइंट लगा रहे हैं उसे साथ के साथ पिन अप कर दें ताकि आपको ये पता रहे कि ये जॉइंट यहाँ पे होगा। अब इसके बॉटम को मोड़ दूंगी मैं करीबन एक एक इंच के बराबर। आप चाहें तो यहाँ पे पीको कर लीजिए। तो ये हमने मोड़ दिया है। अब हम इसमें पहले नेट को और मोड़ लेते हैं। नेट को हम सिंगल ही मोड़ेंगे क्योंकि नेट में से कोई धागे वगैरह नहीं निकलते हैं, तो इसको सिंगल ही हम एक इंच फोल्ड कर देंगे। नेट को मोड़ लिया है। अब इसका कमर वाला हिस्सा लेंगे और नेट का भी कमर वाला हिस्सा लेंगे और इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे। बस ये यहाँ से यही जोड़ना है। अगर कोई मोती वगैरह आए तो उसको निकाल देना है ताकि सुई ना टूटे। अब यहाँ से हम इसी तरीके से इसको कंप्लीट करते हुए silaai कर देंगे। यहाँ से मैंने इतना कर दिया है। अभी मैं क्या करूँगी, इसके साथ इस टॉप पार्ट को अटैच कर दूँगी। ये देखिए, और इसकी साइड में silaai नहीं लगानी है आपको, सिर्फ आपको जो ऊपर का टॉप पार्ट का हिस्सा है जहाँ पे जुड़ेगा वहीं तक लगानी है। तो ये मोती वगैरह हटाते हुए ही लगानी है क्योंकि फिर अगर इसके ऊपर सुई आ गई तो टूट जाएगी, इसीलिए कोई भी मोती आगे आए तो उसको हटा देना है।
ये हो गया है। और अभी हम क्या करेंगे कि अब ये बैक पार्ट है हमारा, तो अब हम बैक पार्ट को भी सेम सिल लेंगे। अब बैक पार्ट को सेम सिलने के बाद अब फ्रंट के गले में हम ये पतली लेस लगा देंगे इस तरीके से और इसको कट कर देंगे। अब ये हो गई है। अब हम इसके हिस्से में ये इस तरीके से silaai लगा देंगे। अब दोनों को रखने के बाद अब हम इनका शोल्डर जोड़ लेते हैं। आगे और पीछे के पर्दे को हमने बराबर करके रख लिया है और आप चाहें तो इसमें जिप भी लगा सकती हैं, लेकिन अब गला मेरा बड़ा हो गया है तो मुझे ज़रूरत नहीं है। मतलब कि मैंने थोड़ा सा और बढ़ा लिया था पीछे का गला, जैसे मैंने डेढ़ लिया था तो मैंने उसे तीन ही कर लिया है। तो यहाँ से इसको डबल करके हम सिल देंगे शोल्डर को भी अच्छे से बराबर करके। अब ये हमने इसके लिए बेल्ट बना ली है। तो बेल्ट को हमने तीन इंच चौड़ा लिया था और उसको सिल के हमने डेढ़ इंच का कर लिया है और दोनों बेल्ट हमें ऐसे ही बना के बस सीधी कर लेनी है। अब इसमें फिटिंग की silaai लगा देंगे और फिर नीचे तक लगाने के बाद और इसको बिल्कुल जहाँ से हमने इस चोली को जोड़ा है यानी कि टॉप पार्ट को, वहाँ तक इसे सिलते हुए और नीचे तक इसे पूरा सिल देंगे चारों को मिला के आपस में इस तरीके से। तो ऐसे ही आप भी अपनी बेबी के लिए फ़्रॉक बना सकती हैं। दोनों साइड से सेम silaai लगा लूँगी मैं ऐसे ही। तो ये देखिए ये हमारा फ़्रॉक बन के तैयार है। मैंने silaai लगा ली है, फ्रंट में मैंने लेस लगा दी है, गले पे लेस है, इतना ऊंचा रहेगा अस्तर।